हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक है वो न्यूट्रिशन से रिलेटेड है। जैसा हम लोग पढ़ते हैं ना कि न्यूट्रिशन क्या है या न्यूट्रिएंट्स क्या है, तो न्यूट्रिशन का मतलब क्या है? न्यूट्रिशन एक प्रकार का प्रोसेस है जिसके तहत कोई भी जीव जंतु या कोई लिविंग थिंग्स, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म फूड को टेकिंग करता है, फूड को लेता है। यानी nutrition is the process in which organism taking food in the form of nutrients, in the form of nutrients. Nutrients इसमें एक टॉपिक आ रहा है, तो न्यूट्रिएंट्स क्या है? न्यूट्रिशन के लिए न्यूट्रिएंट्स का होना जरूरी है। न्यूट्रिएंट्स का होना क्या है? जरूरी है। न्यूट्रिएंट्स का मतलब क्या होता है? पोषक पदार्थ जो आपके लिए फायदेमंद है। न्यूट्रिएंट्स क्या हो सकता है? तो न्यूट्रिएंट्स कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, प्रोटीन हो सकता है, लिपिड हो सकता है, विटामिन हो सकता है, ये सब हो सकते हैं। अब देखो क्या है, न्यूट्रिएंट्स से फ़ायदा क्या आपको होगा? जो आपने न्यूट्रिएंट्स के रूप में कार्बोहाइड्रेट्स लिया, वो कार्बोहाइड्रेट से आपको एनर्जी मिलेगा। प्रोटीन से क्या होगा? तो प्रोटीन से आपका बॉडी का ग्रोथ होगा। लिपिड से क्या होगा? ये जो लिपिड है ना, वो कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा एनर्जी देता है। जैसे आप लोग अगर चावल खाइएगा, रोटी खाइएगा, और दूसरा आदमी क्या खा रहा है, चावल रोटी तो खा रहा है, साथ में घी भी पी रहा है पचास सौ ग्राम, तो वो क्या ले रहा है? लिपिड ले रहा है बाबू, तो उसको पास ज़्यादा एनर्जी हो जाएगा। विटामिन्स क्या है? विटामिन आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को डेवलप करता है, उसके विरुद्ध लड़ने का काम कौन कर रहा है? विटामिन। जैसे विटामिन ए अगर आप ले रहे हो तो आपको नाइट ब्लाइंडनेस नहीं होगा। विटामिन बी ले रहे हो तो बेरी बेरी नहीं होगा। सी अगर ले रहे हो तो कोई और बीमारी नहीं होगा। डी और ले रहे हो तो कुछ और दूसरा बीमारी नहीं होगा। यानी ये जो विटामिन्स हैं, आपको लग रहा हो कि आपने ए और बी के बारे में बताया, सी और डी के बारे में नहीं बताया, तो उस कन्फ्यूजन के लिए क्या करना है, आपको थोड़ा बहुत किताब को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। जैसे मान लो विटामिन सी आपने लिया, तो विटामिन सी से क्या होता है? स्कर्वी। विटामिन डी से क्या होता है? अगर विटामिन डी आप नहीं लोगे, दूध नहीं पियोगे, या कैल्शियम का गोली नहीं खाओगे, या कोई और न्यूट्रिएंट्स जैसे केला नहीं खाओगे, तो तुम्हारा हड्डी क्या होगा? कमज़ोर होगा। जो बोन फॉर्मेशन के लिए, हड्डी को बनने के लिए विटामिन डी का होना जरूरी है। क्वेश्चन आता है क्या कि कार्बोहाइड्रेट में मिला क्या क्या होता है, किससे बना होता है? Carbon, hydrogen, oxygen. Protein में किससे बना होता है? C H O N.
पी। लिपिड में क्या होता है बाबू? तो सी एच ओ। विटामिन्स में क्या होता है? मिनरल इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू? मिनरल। अगर आप आयरन नहीं लिए, कुछ और भी विटामिन जैसे हैं, तो विटामिन्स में आपको जैसे विटामिन में लिया आपने, तो विटामिन का मतलब क्या हो गया? विटामिन ए बी सी ऐसे होता है ना। विटामिन क्या है जो प्रॉपर है? Vitamin A B C D E K. और विटामिन के साथ लोग क्या लेते हैं? मिनरल को भी लेते हैं। मिनरल का मतलब आयंस को लेंगे। आयन जैसे मेटल को ले लिया। आपके पास मार्केट में जो अवेलेबल चीज़ है, विटामिन और मिनरल की कुछ गोलियाँ हैं, या खाद्य पदार्थ में भी विटामिन्स भी होते हैं, मिनरल भी होते हैं। तो विटामिन का अलग काम है और मिनरल का अलग काम है। मिनरल के कारण भी आपका बॉडी डिफेंस सिस्टम मजबूत होता है और विटामिन का रोगों से लड़ने की क्षमता क्या होती है, डेवलप होती है। जैसे विटामिन बी और सी जो है वो वाटर सॉल्यूबल विटामिन है। ए डी ई के ये क्या है बाबू? फैट सॉल्यूबल विटामिन है, ठीक है ना। अब इन विटामिन और मिनरल के बाद एक टर्म आता है कि ये फूड का जो बनना है वो किसके तहत होता है। तो फूड का फॉर्मेशन पहले कराना है। तो फूड फॉर्मेशन के लिए दो ही लोग जिम्मेदार हैं। एक तो हम लोग जैसे इंसान सिझाते हैं खाना को, और पेड़ पौधे क्या करते हैं, बनाते हैं। तो कैसे बनता है? तो न्यूट्रिशन जो होता है दो तरह का होता है बाबू। एक होता है ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक, और दूसरा क्या होता है, हेटेरोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या होता है, ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या होता है, organism synthesize, synthesize on food, on food from किससे, वाटर से, कार्बन डाइऑक्साइड से, किसके प्रेजेंस में, क्लोरोफिल के प्रेजेंस में, क्लोरोफिल के प्रेजेंस में। और क्या चाहिए आपके पास, तो आपको पास क्या चाहिए, सनलाइट चाहिए। क्या चाहिए बाबू, सनलाइट। क्या बना देगा वो, glucose, C six H twelve O six plus O two plus H two. यानी ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन उसे बोलते हैं जब कोई ऑर्गेनिज्म वाटर से और कार्बन डाइऑक्साइड से सनलाइट और क्लोरोफिल के मौजूदगी में, प्रेजेंस में ग्लूकोज बना देगा, ऑक्सीजन बना देगा और वाटर बना देगा। वाटर मॉलिक्यूल स्टोमाटा के द्वारा वो फ्री होकर के निकल जाता है। ऑक्सीजन गैस भी इसका क्या है, प्रोडक्ट है, जो इसका वेस्टेज प्रोडक्ट होता है। जैसे स्टोमाटा जो होता है वो लीफ में होता है। आपके पास लीफ का जैसे देखो ये फिगर है बाबू, ये प्लांट का हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे स्टोमाटा पाया जाता है, ये स्टोमाटा है, स्टोमाटा जो है ये स्टोमा, ये क्या है बाबू? Stoma, S T O M A. ये दो गार्ड सेल से घिरा हुआ है, इसका नाम है बाबू क्या? Guard cell. Guard cell के अंदर क्लोरोप्लास्ट नाम का पिगमेंट होता है, जिसको आप बोलते हैं क्या? क्लोरोफिल। अब इसका क्या फंक्शन होता है, जैसे ही सराउंडिंग सेल से ये वाटर को एब्जॉर्ब करेगा तो ये क्या होगा? फूल जाएगा। ये क्या होगा? स्वेल कर जाएगा, फूलेगा। फूलने के क्रम में क्या होगा, ये स्टोमाटा ओपन हो जाएगा, ये स्टोमा जो है ना ओपन हो जाएगा। और जैसे ही ओपन होगा बाबू तो उस तर उस समय में क्या होगा, सी ओ टू आपके वायुमंडल से, आपके एटमॉस्फेयर से यहाँ पे आ गया। रूट से क्या जा रहा है? वाटर। रूट से बाबू क्या जा रहा है? वाटर मॉलिक्यूल। देखो रूट से क्या जा रहा है बाबू? वाटर मॉलिक्यूल। यहाँ पे जाकर के रिएक्शन होकर के फूड को बनाता है। ये जो प्रोसेस है किसमें होता है? तो प्लांट के केस में होता है। किसमें होता है बाबू? प्लांट के केस में। हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या होता है? Organism do not synthesize own food. Organism अपना खाना खुद नहीं बनाता है, वो जो खाना होता है ना वो दूसरे पे डिपेंड हो जाते हैं। जैसे हम लोग हैं, जितने भी एनिमल हैं, जितने जानवर हैं, वो कि उसमें क्या पाया जाता है, एनिमल में हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, यानी वो सिंथेसाइज नहीं करता है, वो दूसरों पे डिपेंड हो जाता है। जैसे हम लोग, हम लोग क्या करते हैं बाबू, चावल दाल को सिझाते हैं और उसी से एनर्जी मिलता है। यानी आपका जो न्यूट्रिशन जो है, न्यूट्रिशन में क्या होता है, तो taking of nutrients for doing different work, ये दो टाइप का होता है, ऑटोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जिसमें होता है वैसे ऑर्गेनिज्म को ऑटोट्रॉफ बोला जाता है। इस ऑर्गेनिज्म को क्या बोलोगे? ऑटोट्रॉफ्स। ऑटोट्रॉफ्स, मेरी बातों को समझिएगा। जो सिंथेसाइज फूड नहीं करेगा उसे बोलते हैं क्या? हेटेरोट्रॉफ्स, यानी do not synthesize own food. ये नीट का एक क्वेश्चन है, इसे मैं इस फिगर को हटा रहा हूँ यहाँ से। एक नीट का देखो क्वेश्चन है, नीट 2017 में एम्स में ही पूछा गया है, 2017। ये नीट का क्वेश्चन है बाबू कि how many molecule involves in one photosynthesis reaction. तो अगर इस रिएक्शन को बैलेंस करके लिखोगे तो क्या होगा, six C O two plus बारह एच टू ओ, ये सारे का सनलाइट जो है ना क्लोरोफिल है, ठीक है, ये बनेगा क्या, C six H twelve O six plus six O two plus six H two O.
एक रिएक्शन के लिए कितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हो जाते हैं उसमें नीट का क्वेश्चन पूछा हुआ है। पहला दिया था ऑप्शन, दूसरा दिया था, तीसरा ऑप्शन था और क्या था चौथा। मैं आंसर सही वाला पहले लिख लेता हूँ। देखो कितने मॉलिक्यूल इसमें इन्वॉल्व हैं, तो छः हो गया कार्बन डाइऑक्साइड, बारह हो गया वाटर, तो बारह और छः कितना हो गया अठारह। ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल तो उन्नीस, उन्नीस और छः कितना हो गया जी बोलो, उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस ना, पच्चीस और छः कितना हो गया इकतीस, थर्टी वन। ऐसे लिखा हुआ था तीस, उनतीस, अट्ठाईस, लोग बनाएंगे, ठीक है ना। इस तरीके से आपका मॉलिक्यूल को गिन लीजिए, बैलेंस रिएक्शन है, मॉलिक्यूल को गिनिए, बारह छः अठारह, अठारह एक उन्नीस, उन्नीस सौ पच्चीस, पच्चीस सौ इकतीस। इसका सही आंसर क्या होगा बाबू, थर्टी वन। यानी न्यूट्रिएंट्स का लेना, ऑर्गेनिज्म के द्वारा न्यूट्रिएंट्स को लेना, उस प्रोसेस के क्या बोलते हैं, न्यूट्रिशन। दो तरह का होता है, ऑटोट्रॉफिक, हेटरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जिस ऑर्गेनिज्म में होगा उसे बोलेंगे ऑटोट्रॉफ्स, जिसमें नहीं होगा उसे बोलेंगे हेटरोट्रॉफ्स। ओके स्टूडेंट्स, अगले लेक्चर के लिए फिर हम लोग इसी चैनल पे, KD FOUNDATION नाम के चैनल पे फिर से मिलेंगे। अगर आप लोग को कोई दिक्कत है तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं, पहले क्वेश्चन कर लीजिए। हाँ करो, क्वेश्चन करो, है कोई दिक्कत कहीं पे है तुमको? क्लियर है ना? कोई दिक्कत? थोड़ा सा ऑन करना उसको।